Welcome to SHUKLA STUDY POINT. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHUKLA STUDY POINT में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। ये वाला वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। ये एक प्रकार से पार्ट वन था जिसमें हमने तीन स्लाइड के objective type के प्रश्नों पर चर्चा करी थी और मैंने कहा था कि भाई ये नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चर्चा कर लेंगे, ठीक है। shikshashastr BA 5th semester paper number one, जिसमें आपको पढ़ना होता है educational assessment के बारे में, shaikshik mulyankan या shaikshik aanklan के बारे में आपको जानना होता है। आपको बता दूं कि उसी से लगभग और लगभग हमने 40 से 45 प्रश्न objective type के डिस्कस कर लिए थे और विस्तार से हमने उसमें बताए थे। तो और बाकी जो क्वेश्चंस बच गए थे वो मैंने बताया था कि भाई Part-2 के नाम से वो वीडियो आ जाएगी। तो आज हम चर्चा करेंगे Part-2 के बारे में। लगभग 150 क्वेश्चंस हमने इकट्ठा किए थे, उसी में से आपकी 3 स्लाइड जो है हो गई थी, इतने प्रश्न हो गए थे, यहाँ तक हो गया था। हम लोगों ने उपलब्धि परीक्षण की गुणवत्ता जो है ये चर्चा कर लिया था। अब यहाँ पर हम लोगों को आगे बढ़ना है यहाँ से, ठीक है। आइए जानने का प्रयास करते हैं कि कौन-कौन से प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकते हैं और फटाफट से देखेंगे, ठीक है। आप सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि इसी प्रकार से और भी वीडियोस आपको मिलती रहें, ठीक है। चलिए, प्रश्न है परीक्षण जिसे, अच्छा आपको बता दूं, जब आप ba 5th semester में होते हैं जानकारी के लिए तो आपके दो पेपर होते हैं और ba 5th semester में भी किसी किसी विश्वविद्यालय में माइनर का पेपर नहीं होगा, लेकिन किसी किसी विश्वविद्यालय में माइनर का पेपर होगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। तो परीक्षण जिसे परीक्षित, अ, करते हैं वही बुद्धि है, यह कथन किसका है? बुद्धि की परिभाषा को देते हुए या किसने कहा कि परीक्षण जिसे परीक्षित करते हैं वही बुद्धि है, यह कथन किसने कहा? यह कथन बोरिंग महोदय का है। Option number A correct answer हो जाएगा। बुद्धि की परिभाषा को देते हुए अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से बताया, जैसे कि वुडवर्थ महोदय कहते हैं कि बुद्धि कार्य करने की एक विधि होती है, ठीक है। टर्मन कहते हैं कि बुद्धि जो होती है अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की जो एबिलिटी होती है, जो योग्यता होती है, उसको, अ, बुद्धि कहते हैं। अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता को बुद्धि कहते हैं, टर्मन कहते हैं। वुडरो कहते हैं कि बुद्धि जो होती है ज्ञान अर्जन करने की क्षमता होती है। अ, डियर बार्न कहते हैं कि बुद्धि सीखने या अनुभव से लाभ उठाने की क्षमता होती है। हेनमान कहते हैं कि बुद्धि में दो तत्व होते हैं, एक तो ज्ञान की क्षमता और दूसरी निहित ज्ञान, यानी कि आपके अंदर कितना ज्ञान निहित है और आपकी क्षमता कितनी है, ठीक है। बिने महोदय कहते हैं कि बुद्धि इन चार शब्दों में निहित है। कौन से चार शब्द? पहला ज्ञान, दूसरा आविष्कार, तीसरा निर्देश, चौथा आलोचना। इन चार चीज़ों को जो व्यक्ति करता है वो समझिए बुद्धिमान है और उसके पास बुद्धि है। तो बुद्धि चार शब्दों से मिलकर के बनती है, एक ज्ञान, एक आविष्कार, एक निर्देश और एक आलोचना। कौन बताता है? ये बताते हैं बिने महोदय, ठीक है। थॉर्नडाइक जो कि एक प्रकार से मनोवैज्ञानिक हैं और ये सब मनोवैज्ञानिक ही हैं खास करके, ठीक है। तो ये कहते हैं, थॉर्नडाइक महोदय कहते हैं, शिक्षा शास्त्री भी हैं, ये कहते हैं कि सत्य या तथ्य के दृष्टिकोण से उत्तम प्रतिक्रियाओं की शक्ति को ही बुद्धि कहा जाता है। इसी प्रकार से अलग-अलग विद्वान जैसे कि रायबर्न कहते हैं कि बुद्धि वह शक्ति है जो हमको समस्याओं का समाधान करने और उद्देश्यों को प्राप्त करने की क्षमता देती है, ठीक है। स्टर्न महोदय कहते हैं कि बुद्धि एक सामान्य योग्यता है जिसके द्वारा व्यक्ति नहीं मतलब व्यक्ति नई परिस्थितियों में अपने विचारों को जानबूझकर समायोजित करता है। गाल्टन कहते हैं बुद्धि जो होती पहचानने और सीखने की शक्ति होती है। अब बकिंघम कहते हैं कि सीखने की शक्ति ही बुद्धि होती है। कुल मिलाकर के अगर बताएं तो बुद्धि जो होती है वो अतीत के अनुभवों का उपयोग करके नवीन परिस्थितियों में समायोजन, परिस्थिति को समझने में और क्रिया को व्यापक रूप से देखने में मदद करती है बुद्धि, तो वो होती है बुद्धि, ठीक है। बुद्धि जन्मजात होती है, जन्मजात शक्ति है, पैदा होते ही बुद्धिमान व्यक्ति होता है। कुछ व्यक्ति ऐसे होते जो शुरुआत से ही बुद्धिमान होते, तो बुद्धि एक जन्मजात शक्ति है, सबसे पहली बात। दूसरी बात यह कि बुद्धि को अमूर्त चिंतन की योग्यता प्रदान करती है। बुद्धि जो होती है व्यक्ति को कैसी चिंतन करने की योग्यता प्राप्त करती है, अमूर्त चिंतन की योग्यता प्राप्त करती है। बुद्धि व्यक्ति को भिन्न भिन्न बातों को सीखने में सहायता देती है। बुद्धि व्यक्ति को अपने गत अनुभवों से लाभ उठाने की क्षमता देती है। इसके अलावा बुद्धि व्यक्ति की कठिन परिस्थितियों और जटिल समस्याओं को सरल बनाती है। बुद्धि व्यक्ति को नई नई परिस्थितियों में सामंजस्य करने का एक प्रकार से क्वालिटी यानी गुण प्रदान करती है। बुद्धि व्यक्ति को भले और बुरे, सत्य और असत्य, नैतिक और अनैतिक, इन सभी कार्यों में अगर अंतर स्पष्ट करना है कि क्या काम अच्छा है क्या बुरा है, ये सब काम जो आप करते हैं कि भाई ये काम अच्छा था या बुरा था, इसका निर्धारण कौन करता है, बुद्धि ही करती है। तो ये होती है बुद्धि, ठीक है। बुद्धि जो होती है वो वंशानुक्रमण और वातावरण का प्रभाव बुद्धि पर बहुत ज़्यादा पड़ता है। बुद्धि खास करके बुद्धि के बारे में प्रिंटर महोदय कहते हैं कि बुद्धि का विकास जन्म से लेकर के किशोरावस्था के मध्यकाल तक होता है और यहीं पूरा जीवन में एक प्रकार से वही बुद्धि काम आती है। बुद्धि वैसे कई प्रकार की होती है, ठीक है। गैरिट महोदय बुद्धि के तीन प्रकार को बताते हैं। एक तो मूर्त बुद्धि, ठीक है, कंक्रीट इंटेलिजेंस, एक होता है अमूर्त बुद्धि एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस, और एक होता है सामाजिक बुद्धि सोशल इंटेलिजेंस, ठीक है। ये बात ध्यान रखेंगे। सोशल इंटेलिजेंस किसके पास होता है, जैसे कि कोई अच्छे मंत्री हो जाते हैं या कोई व्यवसायी है, कूटनीतिज्ञ हैं, राजनीतिज्ञ हैं, सामाजिक कार्यकर्ता, तो उनके पास सामाजिक बुद्धि होती है। अमूर्त बुद्धि किसके पास होती है, जैसे डॉक्टर के पास, वकील के पास, दार्शनिक के पास, चित्रकार के पास, साहित्यकार के पास, ऐसा दिमाग या जिस जो दिखता नहीं है, ठीक है। मूर्त बुद्धि होती है जो खास करके किसी मैकेनिक के पास होती है, जो कुछ चीज़ बनाता है और फिर देख दिखे जाता है कि भाई इसमें इतना मेहनत लगी है। कोई मैकेनिक हो गया, कोई इंजीनियर हो गया, कोई औद्योगिक कार्यकर्ता हो गया, कोई कारीगर हो गया, अच्छा कोई घर बनाने वाला व्यक्ति हो गया, ये सब मूर्त बुद्धि वाले व्यक्ति होते हैं, ठीक है। तो बुद्धि तीन प्रकार की होती है, किसने बताया, गैरेट महोदय ने बताया, ये बात ध्यान रखेंगे, क्लियर। इसके अलावा थॉर्नडाइक महोदय बुद्धि की परिभाषा को मतलब बुद्धि को तीन प्रकार का बताते हैं। वो कहते हैं कि एक होती है अमूर्त बुद्धि, एक होती है सामाजिक बुद्धि और एक होती है यांत्रिक बुद्धि, ठीक है। अच्छा, अमूर्त बुद्धि में वही चीज़, ठीक है, जैसे कि जो खास करके किसी शब्दों, प्रतीकों, समस्या का समाधान करने के लिए जिस बुद्धि का प्रयोग होता है अमूर्त बुद्धि होती है। सामाजिक बुद्धि जो होती है वो जो व्यवसाय वगैरह में काम आती है खास करके वो होती है, थॉर्नडाइक कहते हैं। यांत्रिक बुद्धि में इंजीनियर, मैकेनिकल जो टेक्नीशियन ये सब होते हैं वो सब आते हैं। तो इस प्रकार से बुद्धि को लेकर के कई सारे विद्वानों ने अपने अपने मत दिए हैं। अब हम चर्चा करते हैं प्रश्नों के बारे में, कौन कौन से प्रश्न बन सकते हैं, ठीक है।
देखिए प्रश्न निम्न में से कौन सा बुद्धि का सिद्धांत नहीं है, बताएं। एक, एक तत्व का सिद्धांत, द्वि तत्व का सिद्धांत या प्रत्यागमन का सिद्धांत या बहुतत्व का सिद्धांत। तो बुद्धि की अगर बात की जाए तो बुद्धि में जो है प्रत्यागमन का सिद्धांत नहीं है ये, बाकी एक तत्व का सिद्धांत, द्वि तत्व का सिद्धांत और बहुतत्व का सिद्धांत ये बुद्धि का सिद्धांत है। ऑप्शन नंबर इसका सी लगा देंगे, प्रत्यागमन का सिद्धांत बुद्धि का सिद्धांत नहीं है। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, पाँच वर्ष के सोहन की मानसिक आयु आठ वर्ष है, उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी। बुद्धि लब्धि का मतलब होता है I Q. I Q level कहते नहीं कि भाई ये तुम्हारा I Q level बहुत ज़्यादा है, I Q level बहुत कम है। I Q का मतलब होता है इंटेलिजेंट कोशेंट। इंटेलिजेंट कोशेंट का मतलब होता है बुद्धि लब्धि हिंदी में। इसको निकालने का एक सूत्र होता है। I Q का सूत्र क्या होता है, एग्जाम में प्रश्न भी पूछेगा, I Q का सूत्र क्या होता है, तो I Q का सूत्र होता है मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु गुणे सौ। क्या लिखेंगे, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु, यानी कि बच्चा कितना मानसिक आयु का है, वास्तविक आयु लिखेंगे और उसमें सौ से गुणा कर देंगे, ठीक है, वास्तविक आयु और गुणे हंड्रेड, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर प्रश्न क्या दिया गया कि पाँच वर्ष के सोहन की, अब पाँच वर्ष का बच्चा है, ठीक है, ये क्या हो गई उसकी वास्तविक आयु हो गई पाँच वर्ष, ठीक है। अब आगे क्या रहा, मानसिक आयु कितनी है उसकी, मानसिक आयु कितनी है भाई आठ है, तो आठ हमने ऊपर रख दिया, तो आठ बटे पाँच और गुणे कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा। I Q निकालना तो कितना निकलेगा, देखिए पाँच एकम पाँच और पाँच दूना दस, तो यहाँ पर बीस हो गया, ठीक है, पाँच से कट गया ये, और आठ दूनी सोलह, ठीक है, यानी बीस अट्ठे कितना हो जाएगा एक सौ साठ, एक सौ साठ आपका निकल आया। अब एक सौ साठ देखो ऑप्शन में है कहीं पर, बिल्कुल है, option number B correct answer हो जाएगा। तो ये सवाल भी आप आसानी से जान पाएंगे, अगर आपको सूत्र आता होगा तो सूत्र पर अगर आप धर देंगे तो मतलब रख देंगे सूत्र पर, तो आपका उत्तर जो है बड़ा है आसानी से निकल आएगा। और ऐसे कई प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे आईक्यू को लेकर के, ठीक है, कि किसी व्यक्ति की आयु पाँच साल की है, उसकी मानसिक आयु आठ वर्ष है, तो उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी। तो आप सीधा कुछ ना करो, आपको करना क्या है, आपका जो वास्तविक आयु है यानी सोहन कितने साल का वास्तव में है, तो पाँच साल का है, ठीक है, कितना वो मानसिक आयु कितनी है उसका, यानी किस कितने वर्ष के बच्चों ऐसा व्यवहार करता है, आठ साल के बच्चों ऐसा व्यवहार करता है, पाँच ही साल का भी गुणे सौ कर देंगे, बुद्धि लब्धि कितनी निकलेगी, पाँच एकम पाँच, पाँच दूना दस हो गया, बीस यहाँ पर बचा, तो आठ दूनी सोलह यानी कि एक सौ साठ हो गया, बीस अट्ठे एक सौ साठ, ठीक है, तो एक सौ साठ बुद्धि लब्धि निकली, यानी कि इसका कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन। अच्छा, ये जो बी ऑप्शन निकला आपका, इस प्रकार के जो बच्चे होते हैं वो एक प्रकार से टैलेंटेड कहे जाते हैं और आईक्यू लेवल इनका ठीक ठाक माना जाता है, ठीक है। तो बुद्धि लब्धि को लेकर के खास करके बिने साइमन बुद्धि परीक्षण आया एक, उसके बाद में स्टे स्टैनफोर्ड बिने परीक्षण आया उन्नीस सौ सैंतीस में, फिर उसके बाद में मेरिल पामर परीक्षण आया बुद्धि को लेकर के, फिर बेसलर बेलेब्यू परीक्षण आया, फिर कोलिंस ड्रेबर परीक्षण आया, प्रिंटर पैटर्न्स परीक्षण आया, इसके अलावा गेसल, मिनेसोटा, तमाम प्रकार के परीक्षण बुद्धि मापने को लेकर के आए। लेकिन कुल मिलाकर के सबसे अल्फा बीटा परीक्षण सब आया, आर्मी अल्फा परीक्षण, आर्मी बीटा परीक्षण, नौसेना समान वर्गीकरण परीक्षण, ये सब सामूहिक बुद्धि परीक्षण के अंग होते हैं। तो ये सब आते रहे और उसमें एक प्रकार से चीज़ें होती रही। कुल मिलाकर के आप ध्यान रखेंगे कि जो अगर मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बुद्धि लब्धि का एक क्राइटेरिया बताऊँ कि कितने वर्ष के मतलब कि अगर सूत्र में ऐसे 160 निकला तो ये बालक कैसा है, किस प्रकार का बुद्धि, तो 140 से लेकर के 140 से लेकर के मेरे भाई एक सौ उनहत्तर बुद्धि लब्धि जिस छा, जिन छात्र छात्राओं की होती है वो होते हैं वेरी सुपेरियर बुद्धि के, यानी कि जिसको बोलते हैं अत्यधिक प्रखर व्यक्ति होते हैं, बहुत ज़्यादा प्रखर व्यक्ति होते हैं, उनकी मानसिक आयु जो है वो बहुत अच्छी होती है, ठीक ठाक मानी जाती है, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। अगर 120 से लेकर के एक सौ उनतालीस तक बुद्धि लब्धि किसी की निकलती किसी बच्चे की, तो इसका मतलब वो है सुपेरियर टाइप का, यानी कि प्रखर बुद्धि का है, ठीक है, उसकी बुद्धि कैसी प्रखर है, यानी कि सुपेरियर बुद्धि है, ठीक है। अगर 110 से लेकर के 119 तक अगर बुद्धि लब्धि किसी बच्चे की आती है, निकलती है, तो वो उसका बुद्धि कितनी होगी, औसत से ऊपर होगा, एबव एवरेज होगा, यानी जो औसत के बच्चे हैं, मतलब कि जो सामान्य बच्चे हैं उनसे थोड़ा ज़्यादा बुद्धि उसकी होगी, ठीक है, यानी औसत से ऊपर होगा। औसत कब से कब तक होगा, तो अगर 90 से लेकर के 109 बुद्धि लब्धि जिन छात्र छात्राओं की होती है उनकी बुद्धि लब्धि खास करके औसत मानी जाती है। अगर इतना निकलता है तो कोनो बात नहीं है, ठीक है, बच्चा की बुद्धि ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो सामान्य बच्चों की भांति है, कोई दिक्कत की बात। 90 से लेकर के 109 बुद्धि लब्धि अगर निकलती है या 110 तक निकलती है तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, वो है औसत बुद्धि लब्धि, ठीक है। अगर बात की जाए 80 से लेकर के नवासी के बीच में निकलती है, 80 से नवासी के बीच में बुद्धि लब्धि किसी छात्र छात्राओं की निकलती है तो औसत से नीचे हो जाता है, ठीक है। अगर यहीं पर 70 से लेकर के सेवेंटी नाइन यानी उन्यासी तक निकलता है तो ये इसको बोलते हैं समीपवर्ती हीनता, यानी कि एक प्रकार से बॉर्डर लाइन डिफेक्टिव, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। अगर, अगर 50 से लेकर के उनहत्तर तक किसी बच्चे की बुद्धि लब्धि निकलती है तो आप जान जाइएगा कि ये व्यक्ति कैसा है, मूर्ख है। वो मूर्ख व्यक्ति बच्चे के प्राणी में रखा जाता है उस बच्चे को जिसकी बुद्धि लब्धि 50 से लेकर के उनहत्तर के बीच होती है, ठीक है। अगर 20 से लेकर या सॉरी 24 से लेकर के उनचास तक बुद्धि लब्धि जिन छात्र छात्राओं की होती है, 24 से लेकर के उनचास तक, उनको बोला जाता है इम्बेसाइल, ठीक है। इम्बेसाइल का मतलब होता है मूढ़, मूर्ख से भी नीचे होते हैं मूढ़ लोग, ठीक है। इसके अलावा अगर 0 से लेकर के 24 तक अगर बुद्धि लब्धि किसी छात्र छात्रा की आती है तो आप जानिए वो इडियट है एकदम से। इडियट का मतलब होता है जड़ बुद्धि है, उसको आप कितना भी कुछ बताओगे कुछ नहीं पता चलेगा, कुछ भी नहीं जान पाएगा, तो वो जड़ बुद्धि है, डल है एकदम से, ठीक है, इडियट है, समझ रहे हैं। तो ये होता है बुद्धि लब्धि परीक्षण का एक प्रकार से पैमाना। तो अगर यहाँ पर सोहन की अगर बात की तो सोहन कैसा बच्चा है, सोहन जो है वो अत्यधिक प्रखर बच्चा है, ठीक है, चूँकि उसकी बुद्धि लब्धि कितनी है, 160 है। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न, निम्न में से किसने पहला बुद्धि परीक्षण बनाया था? तो बुद्धि परीक्षण पहला किसने बनाया था, फटाफट से आप बताएंगे। तो बुद्धि लब्धि परीक्षण जो है सबसे पहला किसने बनाया था? तो आप सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर है बिने साइमन या अल्फ्रेड बिने, करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल करेक्ट आंसर है।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, द्विखंड बुद्धि सिद्धांत। द्विखंड बुद्धि सिद्धांत विकसित किया, किसने विकसित किया था भैया? द्विखंड बुद्धि सिद्धांत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा में लगातार पूछा जाता है। स्पीयरमैन करेक्ट आंसर हो जाएगा, option number D correct answer होगा इसका, ठीक है। 1904 ईस्वी में आधुनिक आयु की के खास करके प्रणेता रहे हैं अल्फ्रेड बीने, और खास करके स्पीयरमैन महोदय ने द्विखंड बुद्धि का सिद्धांत दिया, ये बात भी ध्यान रखेंगे। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, प्रथम बीने साइमन बुद्धि परीक्षण की शुरुआत कब हुई थी? तो 1904 ईस्वी में अल्फ्रेड बिने बुद्धि परीक्षण की शुरुआत होती है, option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न देखिए, फिर सवाल को लेकर के आ गया कि एक बालक की मानसिक आयु एम ए पंद्रह वर्ष है और उसकी वास्तविक आयु यानी सी ए बारह वर्ष है, तो उसकी बुद्धि लब्धि यानी I Q क्या होगी? अब I Q का सूत्र मैंने आपको क्या बताया था? I Q का सूत्र मैंने आपको बताया था कि जो है मानसिक आयु यानी एम ए, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु यानी कि सी ए, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को, गुणे सौ। अब यहाँ पर यानी मानसिक आयु कितनी है? मानसिक आयु बच्चे की पंद्रह साल है, वास्तविक आयु कितनी है? बारह साल है, वास्तविक आयु बारह साल है, ठीक है। तो गुणे क्या कर देंगे? गुणे हंड्रेड कर देंगे। तो अब इसको काट लीजिएगा, तीन एकम तीन पचे पंद्रह और तीन चौको बारह, ठीक है, और पच्चीस चौको सौ कितना होता है? चार एकम चार और चार पच्चीस से ही सौ, ठीक है। चार से अगर काट दिया तो पच्चीस का गुणा फिर पच-, पाँच में होगा, चूँकि वो ऊपर ऊपर हो जाएगा। तो देखिए पच्चीस गुणे पाँच हो जाएगा तो कितना हो जाएगा? एक सौ पच्चीस, ठीक है, क्लियर, ध्यान रखेंगे इस बात को। यानी कि इसका निकलेगा क्या? एक सौ पच्चीस बुद्धि लब्धि। मैंने आपको बताया क्या था, एक सौ बीस बुद्धि लब्धि अगर निकल रही है एक सौ, एक सौ दस से लेकर के एक सौ उन्नीस तक तो औसत से ऊपर होगा, लेकिन अगर एक सौ बीस से एक सौ उनतालीस के बीच में होगा तो उसकी बुद्धि प्रखर होगी, यानी सुपीरियर बालक होगा वो। यानी कि जो बालक है ये सुपीरियर बालक है, अगर इसकी मानसिक आयु पंद्रह साल के बच्चों जैसी है और बारह साल का बच्चा है, पंद्रह साल के बच्चे जैसा व्यवहार कर रहा है, तो आप खुद ही सोचो कि भाई तीन साल वो आगे चल रहा है अपने बच्चों से, यानी वो प्रखर बुद्धि का है, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। और ये ध्यान रखिएगा, सूत्र हमेशा ध्यान रखिएगा, सूत्र भी आपसे परीक्षा में पूछा जाता रहा है और यहाँ से कई प्रश्न भी आपसे बन सकते हैं, तो आप आसानी से बता पाएंगे। अगला प्रश्न है, बुद्धि के एक खंड सिद्धांत के समर्थक कौन है? तो बुद्धि के एक खंड सिद्धांत के समर्थक हैं स्टर्न, बिने, टर्मन, ये सभी लोग हैं। तो Stern option number A, A में दिया करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्टर्न हो गए, बिने हो गए, टर्मन हो गए, ये सब एक खंड सिद्धांत के समर्थक हैं, ध्यान रखेंगे इस बात को। आगे बढ़िएगा, अगला क्वेश्चन आपका आ चुका है। फिर सवाल है कि यदि एक लड़की की मानसिक आयु छः साल है और उसकी वास्तविक आयु दस साल है, यानी बच्ची दस साल की है और वो छः साल जैसे लोगों जैसा व्यवहार कर रही है, तो उसकी बुद्धि लब्धि कितनी होगी? एक जीरो से जीरो काट दो, फिर गुणा कर दो, यहाँ पर कितना हो जाएगा? साठ। यानी उसकी बुद्धि लब्धि कितनी निकल गई भाई? साठ निकल गई। तो बुद्धि लब्धि उसकी कितनी है? साठ है। अब साठ है तो वो एक प्रकार से कैसी होगी वो? यानी कि अगर पचास से लेकर के उनहत्तर के बीच है तो उसको मूर्ख कहा जाता है, यानी कि ये जो लड़की है वो मूर्ख टाइप की है, या एक प्रकार से कैसी है? मूर्ख है। क्लियर, समझ रहे हैं चीज़ों को? तो ये होता है एक प्रकार से आईक्यू निकालने का तरीका। अच्छा, बुद्धि लब्धि का सूत्र क्या होता है? गणना सूत्र बताएं तो गणना सूत्र इसका कहे क्या होता है? आईक्यू बराबर यानी कि बुद्धि लब्धि या इंटेलिजेंट कोशेंट बराबर मानसिक आयु ऊपर रहेगी, ठीक है, मानसिक आयु बटे वास्तविक, ठीक है, आयु, क्लियर, गुणे हंड्रेड आप कर दीजिएगा, जो भी निकलेगा वो हो जाएगा इंटेलिजेंट क्वोशेंट यानी बुद्धि लब्धि। क्लियर, आगे बढ़िए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा ताकि टाइम टू टाइम आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप आसानी से पढ़ते रहें। ठीक है, चलिए जानने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप बताएंगे। प्रश्न है, एक सामान्य बच्चे की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? एक सामान्य बच्चे की बुद्धि लब्धि कितनी होती है भाई, औसत बच्चे की? तो मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा था, औसत जो बच्चा होता है या सामान्य बच्चा 90 से लेकर के 109 के बीच में या 90 से लेकर के 110 के बीच में भी अगर आपको ऑप्शन में मिलता है तो वो भी करेक्ट आंसर होगा। 90 से 109 या 110 तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, मानसिक रूप से विशिष्ट बालक का प्रकार है। मानसिक रूप से विशिष्ट बालक का प्रकार क्या है इनमें से? देखिए, प्रतिभा संपन्न बालक मानसिक रूप से विशिष्ट बालक होते हैं, मानसिक बंद बालक भी विशिष्ट बालक होते हैं और निम्न उपलब्धि वाले बालक भी विशिष्ट बालक की श्रेणी में आते हैं, क्योंकि वो विशिष्ट हैं। चाहे विशिष्ट मतलब होता है कि एक विशेष प्रकार के बालक है जो सभी से अलग हैं, अब चाहे वो ज़्यादा जानते हैं, चाहे वो कम जानते हैं, चाहे कुछ नहीं जानते हैं, ठीक है, वो एवरेज नहीं है। तो ये सभी बालक जो हैं ये मानसिक रूप से विशिष्ट बालक की श्रेणी में आते हैं। Option number D correct answer हो जाएगा। किसी के पास ज़्यादा बुद्धि है, किसी के पास कम बुद्धि है, औसत नहीं है, तो इसीलिए वो विशिष्ट है। प्रश्न है, किस सन में आर्मी बीटा परीक्षण का विकास हुआ था? तो आर्मी बीटा परीक्षण का विकास कब हुआ था भैया, फटाफट से आप बताएंगे। आर्मी बीटा का विकास कब हुआ था भैया? आर्मी बीटा का जो विकास हुआ था बताइए कब हुआ था? 1917। बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B. Next question आप देखेंगे। अगला प्रश्न प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण है, बताएं प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण क्या है? एक प्राक्षेपी परीक्षण है ये। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, एक बालिका की मानसिक आयु 10 वर्ष है, वास्तविक आयु 8 वर्ष है, तो बालिका की बुद्धि लब्धि क्या होगी? तो मानसिक आयु कितना होता है? 10 यानी ऊपर है, वास्तविक आयु हमेशा नीचे रहेगी, जो भी रियल आयु होगी उसकी। 8 साल की बच्ची है, 10 साल के बच्चों जैसा व्यवहार करती तो उसकी आयु कितनी होगी, मतलब उसकी I Q level कितना होगा? तो काटेंगे यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर काट दिया चार दूना आठ और पच्चीस चौको सौ, ठीक है, यहाँ पर काट दिया पच्चीस हो गया, दो एकम दो और दो पंचे दस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, यानी उसकी लड़की की बुद्धि लब्धि कितनी है? एक सौ पच्चीस है। Option number C correct answer हो जाएगा इसका, ठीक है, एक सौ पच्चीस इज राइट आंसर, ये बात ध्यान रखेंगे। कितनी है वास्तविक आयु उसकी? आठ है। फिर से एक बार चेक कर लीजिए, वास्तविक आयु कितनी है? आठ है। उसकी वास्तविक आयु कितनी है भैया? वास्तविक आयु उसकी आठ है, ठीक है, कितनी है वास्तविक आयु? आठ है, और मानसिक आयु कितनी है? दस है, ठीक है, गुणे कितना हो जाएगा? पच्चीस, सॉरी कितना हो जाएगा? सौ, हंड्रेड कर दिया हमने, ठीक है, हंड्रेड होगा गुणे में। अब देखिए इसको एक एक करके काटते हैं, दो चौको आठ, दो पंचे दस, यहाँ पर ऊपर पाँच बच रहा है यहाँ पर, ठीक है, दो चौको आठ और दो पंचे दस, यहाँ पर चार हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर पच्चीस चौको सौ होता है बिल्कुल, तो यहाँ पर काट दीजिएगा, यहाँ पर पच्चीस हो जाएगा, और पच्चीस का गुणा जब पाँच में करेंगे तो पच्चीस पंचे कितना हो जाएगा? एक सौ पच्चीस हो जाएगा। करेक्ट आंसर आपका होगा सी ऑप्शन एक सौ पच्चीस, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आप देखिएगा।
अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, गिलफोर्ड ने बुद्धि का कौन सा आयाम नहीं बताया है? तो गिलफोर्ड ने संक्रिया, विषय वस्तु और उत्पाद के बारे में बताया है बुद्धि का, लेकिन मूल्यांकन नहीं बताया है। Option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, जलोटा ने परीक्षण दिया है, रुचि परीक्षण, सामूहिक बुद्धि परीक्षण, व्यक्तित्व परीक्षण या योग्यता परीक्षण। फटाफट से आप बताएंगे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। जलोटा ने सामूहिक बुद्धि परीक्षण के बारे में बताया है, option number B correct answer होगा। अगला प्रश्न, बुद्धि है जन्मजात, उपार्जित, अभ्यास द्वारा, समाज द्वारा। तो बुद्धि क्या है भाई? बुद्धि जो होती है वो अभ्यास द्वारा भी आती है और जन्मजात भी होती है, ठीक है, उपार्जित और समाज के द्वारा। देखिए बुद्धि की अगर बात की है तो यहाँ पर अभ्यास द्वारा नहीं, यहाँ पर बुद्धि जो होती है वो जन्मजात भी होती है। अच्छा, बुद्धि जन्मजात जरूर होती है, लेकिन कहीं ना कहीं पे अभ्यास की भी आवश्यकता पड़ती है इसमें। तो अगर अभ्यास रहेगा तो जन्मजात आप ना लगाएंगे, अभ्यास आप लगा सकते हो, ठीक है। चूँकि करत करत अभ्यास के जड़मति हो तो सुजान, तो अभ्यास के द्वारा बुद्धि जो होती है वो आती है। अगर अभ्यास द्वारा दिया गया है तो जन्मजात आप नहीं लगाएंगे। अगर आपको जन्म मतलब कि जन्मजात दिया गया है और अभ्यास के द्वारा नहीं दिया गया तो आप ये लगाएंगे, ठीक है, ध्यान रखिए। लेकिन फर्स्ट प्रिपरेशन आप इसको देंगे, अभ्यास को देंगे। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, त्रिआयामी बुद्धि का सिद्धांत जो है किसने दिया है? गिलफोर्ड ने दिया है इसको। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रखर बुद्धि बालक की बुद्धि लब्धि हमेशा उसकी तिथिक आयु से कम होती है। तो प्रखर आयु की जो बुद्धि लब्धि होती है वो हमेशा उसकी तिथिक आयु से अधिक होती है, यानी जो जिस उसकी वास्तविक आयु से अधिक हमेशा मानसिक आयु होगी तभी व्यक्ति वो प्रखर बुद्धि का होगा। Option number B correct answer होगा इसका। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, तिथिक आयु का मतलब जिस डेट को पैदा हुआ था वो। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से प्रतिभाशाली बालकों की बुद्धि रेंज कौन सी है? तो प्रतिभाशाली बालकों की बुद्धि रेंज जो होगी वो कौन सी होगी भैया इनमें से? देखिए 140 से ऊपर जो बुद्धि लब्धि वाले हैं वो प्रतिभाशाली बालक की श्रेणी में आएंगे। 80 से 85 वाले जो बुद्धि लब्धि के हैं वो एक प्रकार से 80 से 85 कोई मतलब एक 80 से 85 से 110 का कोई फंडा नहीं है, 90 से 110 वाला फंडा तो है। 90 से 110 वाले सामान्य बुद्धि कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, और श्रेष्ठ बुद्धि वाले 120 से मतलब 100 से लेकर के 120 बुद्धि लब्धि में आते हैं, तो ये ध्यान रखेंगे थोड़ा सा। तो इसका इस प्रश्न का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, 140 से लेकर के ऊपर जितने भी हो। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप देखेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा। प्रश्न है, दार्शनिक और विचारक व्यक्तियों का व्यक्तित्व कैसा होता है? जो दार्शनिक व्यक्ति होते हैं या जो विचारक व्यक्ति होते हैं उनका व्यक्तित्व कैसा होता है? दार्शनिक और विचारक व्यक्तियों का जो व्यक्तित्व होता है वो अंतर्मुखी भी होता है और बहिर्मुखी भी होता है, ठीक है। हालांकि उनका ज़्यादा इंपॉर्टेंट अंतर्मुखी पर आप देंगे। दार्शनिकों का और विचारकों का जो व्यक्तित्व होता है अंतर्मुखी होता है। Option number A correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तित्व मापन के लिए व्यक्ति की संपूर्ण सूचनाएं प्राप्त करने की विधि कौन सी है? सामूहिक विधि, सामाजिक विधि, व्यक्ति विकास विधि या व्यक्तिगत विधि? तो बताएं, व्यक्तिगत मापन के लिए या व्यक्तित्व मापन के लिए व्यक्ति की संपूर्ण सूचनाएं प्राप्त करने की विधि जो है वो व्यक्ति इतिहास विधि है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा।
अगला प्रश्न है, व्यक्तित्व के किस पहलू का संबंध मानव की क्रियाओं से है? तो व्यक्ति, व्यक्तित्व के क्रियात्मक पहलू का संबंध जो है वो मानव की समस्त क्रियाओं से है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे एग्जाम में बन सकता है, अत्यधिक वाचाल, प्रसन्नचित रहने वाले तथा सामाजिक प्रगति के धनी व्यक्ति का व्यक्तित्व कैसा होगा? तो इस प्रकार के व्यक्तित्व का जो मतलब व्यक्ति होगा वो बहिर्मुखी व्यक्ति होगा। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, व्यक्तित्व के प्रति कारक सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? आर बी कैटेल ने किया था कारक सिद्धांत का प्रतिपादन। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति रुचि रखते हैं सभी लोगों में, उत्सवों में, स्वयं में या इनमें से कोई नहीं। तो जो अंत-, अंतर्मुखी व्यक्ति होते हैं, जैसे विचारक या दार्शनिक लोग जो होते हैं वो सब स्वयं में, तो अंतर्मुखी व्यक्तित्व वाले व्यक्ति जो होते हैं वो स्वयं में केवल रुचि लेते हैं, लोगों में रुचि नहीं लेते हैं, इसीलिए उनको अंतर्मुखी कहा जाता है, चूँकि वो अपने बारे में ही सोचते हैं, स्वयं के बारे में ही सोचते हैं, स्वयं पर ही काम करते हैं, ठीक है। लेकिन जो बहिर्मुखी व्यक्ति होते हैं, हंसमुख स्वभाव के होते हैं, दूसरों के बारे में भी सोचते हैं, ठीक है। तो option number C correct answer होगा इसका। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, टी ए टी व्यक्तित्व परीक्षण किसने किया? टी ए टी का फुल फॉर्म क्या होता है भैया? थीमेटिक स्पे-, स्पेरसेक्शन टेस्ट जो होता है, इसी को बोलते हैं टी ए टी व्यक्तित्व परीक्षण। व्यक्तित्व, व्यक्तित्व को नापने के लिए, पर्सनालिटी को नापने के लिए एक प्रकार से परीक्षण होता है। तो ये मार्गन और मूरे, मार्गन और मूरे ने एक प्रकार से किया था। ये बात ध्यान रखें, हार्ब-, हार्वर्ड विश्वविद्यालय से रिलेटेड है मार्गन और मूरे। वहीं पर एक प्रकार से 1935 के दशक में ये चीज़ें हुई थी, ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, टी ए टी परीक्षण कब हुआ था? टी ए टी परीक्षण 1935 में हुआ था। Option number C correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, टी ए टी का पूरा नाम क्या है भाई? टी ए टी का हिंदी में पूरा नाम है प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, सी ए टी कितने आयु के लिए हो किया था? सी ए टी जो होता है उसको बालक प्रसंग बोध परीक्षण बोलते हैं। ये जिसको आप जैसे देखिए, टी ए टी का मतलब होता है थीमेटिक, ठीक है, स्पेरसेक्स, स्पेसेप्शन टेस्ट। लेकिन जो सी ए टी होता है उसका मतलब होता है जो है चाइल्ड, जो है चाइल्ड एपरसेप्शन टेस्ट, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को, ठीक है। यानी कि बालक प्रसंग बोध परीक्षण बोला जाता है सी ए टी को। 3 साल से लेकर के 10 या 11 साल के बच्चों के लिए ये परीक्षण होता है। Option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, सी ए टी व्यक्तित्व परीक्षण किसने दिया था? तो व्यक्तित्व परीक्षण की बात हो रही है यहाँ पर, यानी व्यक्ति, यानी कि जो आपका वो होता है, व्यक्तित्व मापन की कई विधियाँ होती हैं। आपको बता दूं, एक विधि है व्यक्ति इतिहास विधि, एक साक्षात्कार विधि, एक प्रश्नावली विधि, एक कार्यात्मक परीक्षण विधि, एक अभिज्ञापन प्रश्नावली विधि, एक परिस्थिति परीक्षण विधि, एक आत्मकथा विधि, एक सम-, स्वतंत्र संपर्क विधि या एक निरीक्षण विधि, एक मूल्यांकन विधि, एक शारीरिक विधि, एक प्रक्षेपण विधि, एक मनोविश्लेषणात्मक विधियाँ। ये सब विधि होती हैं जिससे व्यक्ति के बारे में पता चलता है, व्यक्तित्व परीक्षण होता है। व्यक्तित्व होता क्या है? बिग और हंट कहते हैं कि व्यक्तित्व एक व्यक्ति के संपूर्ण व्यवहार प्रतिमान और इसकी विशेषताओं के योग का उल्लेख करता है। आलपोर्ट कहते हैं कि व्यक्तित्व जो होता है व्यक्ति में उन मनो शारीरिक अवस्थाओं का गतिशील संगठन है जो उसके पर्यावरण के साथ उसका अद्वितीय सामंजस्य निर्धारित करता है। ठीक है, तो वो होता है। मन महोदय एक मनोवैज्ञानिक है, वो कहते हैं व्यक्तित्व के बारे में कि व्यक्तित्व एक प्रकार के व्यवहार के तरीकों, रुचियों, दृष्टिकोणों, क्षमताओं, योग्यताओं तथा अभिरुचियों का सबसे विशिष्ट संगठन होता है, उसी को बोलते हैं व्यक्तित्व। ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो ये होता है व्यक्तित्व। तो इसी व्यक्तित्व को नापने के लिए किस व्यक्ति का व्यक्तित्व कैसा है, चूँकि व्यक्तित्व अलग-अलग होता है हर व्यक्तियों का, तो उसी व्यक्तित्व को नापने के लिए सारे परीक्षण के तरीके हैं कि किस व्यक्ति का व्यक्तित्व कैसा है। ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो इसी प्रकार C A T, T A T ये सब परीक्षण विधियाँ हैं जिससे एक प्रकार से नापा जाता है किसी व्यक्ति के व्यक्तित्व को, किस व्यक्ति का फलाने व्यक्ति फलाने व्यक्ति का व्यक्तित्व कैसा है। ठीक है, ये बात ध्यान रखेंगे। तो सी ए टी जो है वो व्यक्तित्व परीक्षण किसने दिया था? तो लियोपोल्ड बेलक ने 1948 में दिया था। Option number A correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, टी ए टी व्यक्तित्व परीक्षण में कितने कार्ड्स होते हैं? तो इसमें 31 कार्ड्स होते हैं। Option number D correct answer हो जाएगा। अगर आपसे पूछेगा आई बी टी यानी स्याही धब्बा परीक्षण में कितने कुल कितने कार्ड होते हैं, अभी इस प्रश्न को हमने रखा है। देखिए स्याही धब्बा परीक्षण जो है किसने दिया, सबसे पहले ये जानो। 1921 में दिया था स्याही धब्बा परीक्षण, स्विस मनोवैज्ञानिक हैं हरमन रोसा, उन्होंने ही दिया था स्याही धब्बा परीक्षण। ठीक है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं आई बी टी। आई बी टी मतलब स्याही धब्बा परीक्षण, फुल फॉर्म भी आपसे पूछ लेगा तो स्याही धब्बा परीक्षण इसका मतलब होता है। ठीक है, ध्यान रखेंगे। ओके, स्याही धब्बा परीक्षण, इसमें 10 कार्ड होते हैं, बात ध्यान रखें। कितने कार्ड होते हैं भैया? 10 कार्ड होते हैं। क्लियर, ध्यान रखेंगे इस बात को। आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से देखेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करते रहिएगा। इससे पहला वाला पार्ट आप सब सभी लोग जरूर देख लीजिएगा, उसमें बहुत सारी चीज़ें आपको बताई गई हैं। देखें अगला प्रश्न क्या है, अप्रक्षेपी विधियां नहीं हैं इनमें से। देखिए अप्रक्षेपी विधियों में खास करके प्रश्नावली विधि शामिल है, निरीक्षण विधि है, साक्षात्कार विधि, ये सब अप्रक्षेपी विधियां होती हैं व्यक्तित्व नापन की, जबकि सी ए टी जो है वो अप्रक्षेपी विधियां नहीं है, प्रक्षेपी विधि है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, वाक्य पूर्ति परीक्षण किसने दिया था? वाक्य पूर्ति परीक्षण दिया था किसने भाई, किसने दिया था? सबसे पहले किसने दिया था भाई? पहले दिया था एबिंगहास महोदय ने इसको। हालांकि एबिंगहास ऑप्शन में है नहीं, तो पाइन, उसके बाद में पाइन और टेंडलर महोदय ने दिया था 1930 में। पाइन और टेंडलर महोदय ने 1930 ईस्वी में वाक्य पूर्ति परीक्षण पर गहरा रिसर्च किया है, काम किया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्नावली विधि किसकी देन है? प्रश्नावली या क्वेश्चन आर जो विधि है, क्वेश्चन आर मेथड जो है, उसको दिया है किसने? वुडवर्थ ने दिया है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके परीक्षा की दृष्टि से। आगे बढ़िएगा, अगला प्रश्न है, व्यक्ति व्यक्ति इतिहास विधि किसने दिया है? तो व्यक्ति इतिहास विधि दिया है टाइडमैन ने। किसने दिया भैया? टाइडमैन ने दिया है। इसके अलावा बर्केल और कूपर ने भी बहुत ज़्यादा काम किया है व्यक्तित्व मतलब व्यक्ति इतिहास विधि पर। ठीक है, किसने काम किया है? बर्केल और कूपर ने बहुत अच्छा काम किया है व्यक्ति इतिहास विधि पर। हालांकि टाइडमैन ने इस सिद्धांत को दिया था। Option number D correct answer होगा।
अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है, यह कथन किसका है कि व्यक्तित्व समाज के मान्य व अमान्य गुणों का योग होता है? तो व्यक्तित्व समाज के मान्य और अमान्य गुणों का योग होता है, ये कथन कहा था रेक्सास महोदय ने, ठीक है, रेक्सास महोदय, option number D correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बन सकता है, समाज मिति विधि किसके द्वारा दी गई है, बताएं। समाज मिति विधि जो दी गई है एल एल मोरेनो के द्वारा दी गई है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपसे बन सकता है एग्जाम में, व्यक्तित्व जो होता है व्यक्ति की समस्त विशेषताओं का योग होता है, किसने कहा? व्यक्तित्व की परिभाषा को देते हुए यह बात किसने कही कि व्यक्तित्व व्यक्ति की समस्त विशेषताओं का योग होता है? बिल्कुल करेक्ट आंसर आप सभी लोग लगा रहे हैं, वुडवर्थ करेक्ट आंसर हो जाएगा, वुडवर्थ महोदय का कथन है, option number A correct answer होगा। अगला प्रश्न है, व्यक्तित्व व्यक्ति के सभी गुणों का समूह है, किसका कथन है? तो व्यक्तित्व व्यक्ति की समस्त गुणों का योग है, ये किसने कहा था? वुडवर्थ ने कहा था। लेकिन व्यक्तित्व व्यक्ति के सभी गुणों का समूह है, ये बात गिलफोर्ड ने कहा था, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न है, डैश के अनुसार इदम, अहम और पराहम व्यक्तित्व के घटक हैं। तो इदम, अहम और पराहम जो है सिगमंड फ्रायड बात करते हैं, मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक हैं सिगमंड फ्रायड, ठीक है। तो इन्होंने ही इदम, अहम और पराहम ये व्यक्तित्व के तीन घटक बताए हैं, option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से प्रश्न है, निम्न में से फ्रायड ने या फ्रायड की फ्रायड ने किसे अचेतन मन के साथ जोड़ा है? तो फ्रायड यानी सिगमंड फ्रायड ने इदम को अचेतन मन के साथ जोड़ा कि इदम जो होता है ये अचेतन मन होता है, option number B correct answer हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न, अहम निर्देशित करता है क्या? अहम वास्तविक विकास मतलब वास्तविकता विकास द्वारा निर्धारित होता है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा, प्रश्न क्या है? प्रश्न है सिगमंड फ्रायड के अनुसार हमारे मूल्यों का आंतरीकरण किसमें होता है? तो हमारे मूल्यों का जो आंतरीकरण होता है वो किसमें होता है भैया? फ्रायड कहते हैं कि जो हमारे मूल्यों का जो आंतरीकरण होता है वो पराहम में होता है। कहाँ पर होता है? पराहम में होता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, व्यक्तित्व का सील गुण सिद्धांत किसने दिया? तो व्यक्तित्व का सील गुण सिद्धांत दिया था आलपोर्ट और कैटल ने। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखेंगे, परीक्षा में प्रश्न पूछेगा व्यक्तित्व का सील गुण सिद्धांत किसने दिया, तो आप बताएंगे आलपोर्ट और कैटल ने दिया था, ठीक है। ध्यान रखेंगे इस बात को, परीक्षा में प्रश्न आ सकता है, ये बात ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, देखेंगे। प्रश्न है कि मोहन का व्यक्तित्व और बुद्धि लब्धि सोहन से भिन्न है और इन अंतरों को क्या-क्या कहा जाता है। अंतर व्यक्तित्व विविधताएं इसको आप कह सकते हैं कि मोहन कोई व्यक्ति है, कोई सोहन व्यक्ति है, तो जो मोहन की बुद्धि लब्धि है वो भी सोहन से भिन्न अलग है और जो मोहन का व्यक्तित्व है यानी पर्सनालिटी है वो भी अलग है, ठीक है। तो इसका मतलब होता है अंतर अंतर व्यक्तित्व विविधताएं हैं दोनों में। Option number A correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, रेमंड विवरण के द्वारा व्यक्तित्व कारक प्रस्तावित होकर कितने व्यवहारिक हो गए हैं, बताएं।
रेमंड विवरण के द्वारा व्यक्तित्व कारक प्रस्तावित होकर के कितने व्यवहारिक हो गए हैं? सोलह की संख्या में। Option number C correct answer होगा। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न आपकी परीक्षा में आ सकता है। प्रश्न है, जुंग एक विद्वान है, उनके संदर्भ में मन का हिस्सा युंग, ठीक है, तो संदर्भ में, इनके संदर्भ में मन का हिस्सा जो मनुष्य के पिछले अनुभव से अलग हो जाता है उसे किसके द्वारा, उसे क्या कहते हैं? तो उसको ये सामूहिक अचेतन कहते हैं, ठीक है, अचेतन, सामूहिक अचेतन। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़िएगा, अगला प्रश्न है, प्रतीक व्यक्तित्व प्रतिमान होता है। प्रतीक व्यक्तित्व प्रतिमान जो होता है अभूतपूर्व होता है। Option number B correct answer होगा। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न है, वातावरण जो होता है व्यक्ति के जीन को, मतलब व्यक्ति के जीन को छोड़ करके अन्य चीज़ों, अन्य सभी चीज़ों को प्रभावित करता है, ये किसने कहा है? तो वातावरण व्यक्ति के जीन को छोड़ करके अन्य सभी चीज़ों को प्रभावित करता है, ये कथन है रच महोदय का। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, किसने कहा कि जीवन के सभी गुण वंशानुक्रम में हैं, इन गुणों का प्रकट होना पर्यावरण पर निर्भर करता है? किसने कहा? फटाफट से आप बताएंगे। किसने कहा कि जीवन के सभी गुण वंशानुक्रम, वंशानुक्रम में हैं और इन गुणों का प्रकट होना पर्यावरण पर निर्भर करता है? ये कथन वुडवर्थ महोदय का है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, व्यक्तित्व के विशेषक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? व्यक्तित्व के विशेषक सिद्धांत के प्रतिपादक हैं R B Cattell. Option number D correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, व्यक्तित्व शब्द की उत्पत्ति हुई है किस भाषा से? तो लैटिन शब्द से हुई है। लैटिन शब्द है परसोना, उसी से बना है व्यक्तित्व, ठीक है। पर्सनालिटी जो शब्द बना हुआ है वो परसोना से बना हुआ है, ठीक है, और परसोना जो शब्द है वो लैटिन शब्द है। क्लियर? तो option number A correct answer होगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न है, प्राथमिक अंतर्बोध परीक्षण किसने किया है? तो प्राथमिक अंतर्बोध परीक्षण जो किया है वो मार्गन महोदय ने किया है। Option number D correct answer हो जाएगा। तो ये सब प्रश्नों को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, परीक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तित्व परीक्षण मापन की प्रश्न मतलब कि मापन की प्रश्न प्रश्नोत्तर या प्रश्नजी विधि विषयों किस प्रकार मत अध्ययन करते हैं? मतलब जो प्रश्नोत्तर विधि है, प्रश्नोत्तर विधि विषयों में किस प्रकार के मत का अध्ययन करती है? तो जो प्रश्नोत्तर विधि है, खास करके व्यक्तित्व परीक्षण मापने की प्रश्नोत्तर विधि, तो वो विधि अर्धचेतन का एक प्रकार से क्या करती है? अर्धचेतन के मन का अध्ययन करती है। Option number A correct answer हो जाएगा। किस प्रकार के मन का? तो अर्धचेतन मन का। अगला प्रश्न है, अंतर्दर्शन विधि को किसने प्रतिपादित किया है? अंतर्दर्शन विधि विलियम वुंट आपसे पूछा जाएगा तो विलियम वुंट करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में आने वाला है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका, फटाफट से आप देखेंगे। प्रश्न है, निम्न में से किसे चर की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता है? फटाफट से आप बताएंगे किसको चर की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता है भैया? तो अतीन्द्रिय प्रत्यक्षण को नहीं रखा जा सकता है। Option number D correct answer हो जाएगा।
आगे बढ़िए, अगला प्रश्न है, एप्टीट्यूड टेस्ट का हिंदी रूपांतरण क्या है? एप्टीट्यूड टेस्ट का हिंदी रूपांतरण है अभिक्षमता परीक्षण। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न है, किसके द्वारा अभिक्षमता परीक्षण वह है जिसका निर्माण व्यक्ति की किसी विशेष प्रकार की तथा किसी सीमित क्षेत्र की क्रिया करने की बीजभूत योग्यता का मापन करने के लिए किया जाता है। यह कथन कहा था फ्रीमैन महोदय ने। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। एक व्यक्ति की अंदर में एक विश्वव्यापी घटना जानी जाती है। एक व्यक्ति की अंदर, एक व्यक्ति के अंदर की एक विश्वव्यापी घटना जानी जाती है। ये एक प्रकार से टेलर और बर्डलैंड का कथन है। Option number B correct answer होगा। एक व्यक्ति के अंदर में एक विश्वव्यापी घटना पाई जाती है, ठीक है, पाई जाती है, वो टेलर और बर्टलैंड ने कहा था। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, व्यक्तिगत प्रधानता या व्यक्तिगत विविधता के आधार पर शिक्षा देना निम्न में से कौन सा विकल्प ग्रेड है, बताएँ। प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, मतलब कौन सा विकल्प जो है इसमें से सही है या श्रेष्ठ है, बताएँ। व्यक्तिगत विविधता के आधार पर शिक्षा देना निम्न में से कौन सा विकल्प जो है इनमें से सही। बुद्धि के स्तर के आधार पर लड़कों का वर्ग विभाजन करके दिया जाए, बिल्कुल ठीक बात है। बुद्धि कैसी है उसके अकॉर्डिंग जो है सभी लोगों को एक प्रकार से चीज़ें बताई जाए, ग्रेड में बांटा जाए। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, अभिक्षमता संबंध एवं संतुष्टि प्रदायक अधिगम गति का एक आवरण है, किसका कथन है? तो अधिगम, अभिक्षमता संबंध और संतुष्टि प्रदायक अधिगम गति का एक आवरण है, ये कथन किसका है? वैन डूसेन का है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, प्रश्न है, आदत समाज का चक्र विशाल और उसका परम श्रेष्ठ संरक्षिका है, ये कथन किसका है? ये कथन है जेम्स महोदय का। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन है, साइमन बिने के अनुसार बुद्धि क्या है? साइमन बिने के अनुसार बुद्धि जो होती है परिचित तथा सुनने की शक्ति होती है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से देखिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर भी करते रहिएगा। प्रश्न है, भाटिया बैटरी का प्रयोग निम्न में से किस मतलब निम्न में से किस के द्वारा किया गया था? तो भाटिया बैटरी परीक्षण जो है बुद्धि के द्वारा किया गया, मतलब बुद्धि पर किया गया था। ऑप्शन नंबर बुद्धि को नापने के लिए option number B correct answer होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न है, बुद्धि का द्रवक मॉडल किसने दिया था? बुद्धि का द्रवक मॉडल किसने दिया था भैया? तो बुद्धि का द्रवक मॉडल दिया था कैटेल महोदय ने। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्नों को जाना, समझा और परखा। तो ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है प्रश्न थे जो कि मैंने आपके समक्ष बताए हैं। तो ये हो गया Paper-1 से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपको जानने चाहिए थे। Paper-1 में आपने shaikshik aanklan के बारे में अध्ययन किया, उसके ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को समझा। अब शैक्षिक सांख्यिकी के बनने वाले प्रश्नों को आप नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे, ठीक है। तो दो मॉडल पेपर इसके हो चुके हैं shaikshik aanklan के, एक जिसमें शुरुआत के 3 स्लाइड मैंने दी थी, ठीक है, जिसमें लगभग 40 से 45 क्वेश्चन से लगभग 30 मिनट की वीडियो है, वो आप देख लीजिएगा। Part-1 है और ये Part-2 है, ठीक है, और इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखिएगा। Okay, good night, I love you, बहुत बहुत धन्यवाद।